Welcome on my YouTube channel. This is Vishnu Kuntal. So today in this video I will discuss with you about the All India Sainik School Admit Card. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगा ऑल इंडिया सैनिक स्कूल के Admit Card के बारे में, तो जिसका एग्जाम ट्वेंटी ऑफ जैन को हेल्ड होना है all over the India. So सबसे पहले डाउनलोड करने के लिए Admit Card के लिए सबसे हम पहले गूगल पर डाउनलोड कर वेबसाइट को टाइप करेंगे। हालांकि मैं, मैंने पहले लॉगिन किया है, लेकिन इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है that is W W W dot N T A dot A C dot in. Now click here. आप देख सकते हो यहाँ पे N H T T P S slash slash N T A dot A C dot in ये वेबसाइट आ गई है। आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको स्क्रॉल अप करना है। आप देखोगे मैनेजमेंट यहाँ पे आपका आ रहा है AISSEE All India Sainik School का आ रहा है, ये निकल गया है। देखिए क्लिक here, आपको All India Sainik School entrance exam click करना है। क्लिक करने के बाद ये पेज आएगा। इस पेज पे आने के बाद आप देख सकते हो रेड वर्ड्स में पॉपुलेट हो रहा है यहाँ पे All India Sainik School examination year 2024 admit card is live. Now आप लेटेस्ट न्यूज़ वाला कॉलम दिख रहा है, आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, ओपन क्लिक here, तो you have to click here. Now click करने के बाद आपसे ये डायरेक्टली कैंडिडेट का एप्लीकेशन नंबर पूछेगा। एप्लीकेशन नंबर पूछने के बाद डेट ऑफ बर्थ और जो कैप्चा दे रखा है वो कैप्चा आपको डालना है। तो मैंने एप्लीकेशन ऑलरेडी नंबर जो और कॉपी कर रखा है, तो I will paste here only. ये किसी कैंडिडेट का मेरे पास एप्लीकेशन नंबर है। ये डालने के बाद candidate date of birth, date of birth of candidate is nineteenth May month five year 2013। ये कैंडिडेट की डेट ऑफ बर्थ थी और रजिस्ट्रेशन नंबर था। नाउ इसके बाद जो सिक्योरिटी पिन है, जो कैप्चा है, आपको डाउन टाइप करना है double eight zero five three zero. Now you have to submit this. Submit करने के बाद हमारे पास कैंडिडेट का Admit Card ओपन हो गया है। आप देख सकते हो All India Sainik School entrance exam year 2024 for admission to class 6। अब ये Admit Card का, कैंडिडेट का Admit Card डाउनलोड हो गया है। आप देख सकते हो कैंडिडेट का नाम आ गया है, इसमें रोल नंबर आ गया है, फादर्स का नेम आ गया है, डेट ऑफ बर्थ आ गई है, <clears throat> कैटेगरी आ गई है, और जो कैंडिडेट एग्ज़ाम देगा वो मीडियम आ गया है, इंग्लिश में देगा। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपकी है twenty of twenty eight of Jan, अट्ठाईस जैन को आपका एग्ज़ाम होगा। टेस्ट की डेट आ गई है आपकी। कैंडिडेट को रिपोर्टिंग टाइम है सेंटर पे वो है बारह बजे, और गेट पे जो एंट्री होगी इनकी, जो इनको रिपोर्ट करना है सेंटर पर बारह बजे, और इनकी एंट्रेंस हो जाएगा इनका एक बज के तीस मिनट में इनका एंट्रेंस हो जाएगा एग्ज़ाम हॉल के लिए। नाउ स्टेट ऑफ सेंटर, ये यूपी में बिलोंग करता है इनका सेंटर। सिटी इनका आगरा में इनका एग्जाम सेंटर है। टेस्ट सेंटर एंड नेम दे रखा है इनका कि Sumit Rahul Goyal memorial secondary school है इनका। तो ये था कैंडिडेट की जो पर्सनल डिटेल्स थी वो। अब इसके बाद नीचे जब आते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग ली जाएगी, तो सारे कैंडिडेट्स को ये सेल्फ डिक्लेरेशन है वो भर के लेके जाना है। जैसे आई कैंडिडेट का नाम मयंक, रेजिडेंट ऑफ, आप जहाँ के भी रहने वाले हो, आपका सपोज कोई कैंडिडेट बिलोंग करता है किस कॉलोनी से, सपोज कॉलोनी का नाम है Sadar, Sadar comma Mathura. Do hereby declare the following that I have read the instructions, guidelines, information bulletin and a notice related to the examination available on the website of, आपको वेबसाइट दे रखी है। सेकेंड पैरा में बोलता है I have read the details important instructions for candidate as given on page number two and I undertake to be abide by by the same. जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन है आपको ये डिपॉजिट कराना है, सबमिट कराना है। आप जब एग्जाम देने जाओगे, जो एग्जाम जो आपका इन्विजिलेटर रहेगा वो आपसे इसको लेगा, इसको आप वो स्किल से काट के आपसे डिपॉजिट करा लेंगे उस टाइम पर, एग्जाम सेंटर टाइम पर, आपके एग्जाम टाइम पर। तो कैंडिडेट को अपना फ़ोटो लगाना है, जो फोटो लगाना है जो आपने फॉर्म आपने भरा था उस टाइम पे, जो आपके Admit Card में फ़ोटो है वही कैंडिडेट को अपना फ़ोटो यहाँ पे लगाना है। इसके बाद कैंडिडेट का लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन लगाना है। इसके बाद पेरेंट्स की सिग्नेचर। ये आपका सेल्फ डिक्लेरेशन अभी बता रहा हूँ मैं आपको, ये आपका सबमिट होगा, सबमिट कराना है आपको एग्जाम हॉल में। आपको जो टीचर रहेंगे, इन्विजिलेटर रहेंगे, वो आपसे कलेक्ट करेंगे इसको। नेक्स्ट बात की जाए इसके इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के बारे में, तो कैंडिडेट को ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन सभी को पढ़ने हैं और ये पढ़ के जाना बहुत ज़रूरी है। कुछ कैंडिडेट्स होते हैं कि मैंने मोस्टली देखा है एग्जाम हॉल में जेल पेन लेके जाते हैं, कुछ जेल पेन आपका एग्जाम ओ एम आर सीट पर होगा तो जेल पेन बिल्कुल अलाउ नहीं होता है। कुछ कैंडिडेट ब्लैक पेन ले जाते हैं, जेल पेन ले जाते हैं, वो अलाउ नहीं होते हैं। तो इसलिए सभी कैंडिडेट को आपको हिंदी इंग्लिश में दोनों में फैसिलिटी दे रखी है, सभी को पढ़ना है अपने जो इंस्ट्रक्शंस हैं। फिर भी मैं आपको जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं इन शॉर्ट में ब्रीफ कर देता हूँ।
अच्छा, मेरे पास बहुत सारे केस भी आए आएंगे और बता रहा हूँ पहले से ही। कुछ कैंडिडेट्स बोलेंगे हमारे पास फ़ोटो ही नहीं है जो हमने एग्जाम में भरा था, कुछ कैंडिडेट ने फ़ोटो खो दिया होगा। तो ट्राई करना कि आप उसी ड्रेस में सेम फ़ोटो खिंचवा लो, यदि फ़ोटो नहीं है तो आपके पास, यदि वो ड्रेस भी नहीं है तो आप साथ में कैरी करके लेके जाएँ तो कोई दूसरा फ़ोटो है तो, लेकिन ट्राई करना कि जो फ़ोटो आपके Admit Card में आए वही आपको लेके जाना है। ये फ़ोटो खो गया है तो अपना आप फ़ोटो क्लिक कराएं उसी ड्रेस को पहन के। नाउ अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के बारे में जो कैंडिडेट को ध्यान देने हैं। पहला पॉइंट जो बोलता है इसमें, the admit card consist of three pages. जो Admit Card है आपका तीन पेज कंसिस्ट करता है। कंटेन द सेंटेंस डिटेल्स, जो आपकी डिटेल्स हैं सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन कैंडिडेट, ये सारी चीज़ें इसमें यही बोला गया है, कुछ खास नहीं है। सेकंड लाइन में बोला गया है candidate are required to download the read and carefully the admit card strictly. जो आपको इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं इस कैंडिडेट को पढ़ने हैं Admit Card डाउनलोड करते टाइम। थर्ड बोलता है as soon as admit card downloaded candidate have the check the details carefully if any immediately. देखो थर्ड नंबर का जो आपका पॉइंट है वो बोलता है कि कैंडिडेट को अपना Admit Card जल्दी से जल्दी डाउनलोड करना है और आपको अपनी डिटेल चेक करनी है। पर्सनल डिटेल्स में आपका रोल नंबर तो गलत नहीं है, या आपका एप्लीकेशन नंबर तो गलत नहीं है, क्या आपकी डेट ऑफ बर्थ तो गलत नहीं आई, ठीक है, आपका नाम तो गलत नहीं है, फादर का नाम गलत तो नहीं है। यदि ऐसा गलत है तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली मेल करना है। मेल आईडी आपकी दे रखी है A I double S double E at the rate N T A dot N A C dot in. ये आपको इस पर आपको मेल करना है। आपकी कोई भी डिस्क्रिपेंसी आती है आपके Admit Card में, यदि आप मेल नहीं कर पाते हो तो आपको कॉल करना है। आपके पास नंबर दे रखे हैं हेल्प डेस्क पर, और टाइमिंग रहेगी दस बजे से लेके शाम को पाँच बजे तक आप कॉल कर सकते हो। तो मैं यही बोलूँगा जिस कैंडिडेट ने अपना डाउनलोड कर लिया, कोई कमी आई है, गलती है कोई आपके Admit Card में, तो आपको एज सुन एज कॉन्टैक्ट करना है एन टी ए को, बाय मेल कर सकते हो और आप कॉल भी कर सकते हो उनको। जो फोर नंबर का पॉइंट है, ये फोन बोलता है आपका even if candidate has applied, किसी कैंडिडेट ने काफ़ी बार आ, कुछ क्या होता है, कुछ कैंडिडेट एक रजिस्ट्रेशन चक्कर में दो तीन रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, तो आपने मल्टीपल आपने फॉर्म भरा होगा, लेकिन आप ओनली एक जो आपका Admit Card है उस पर पेपर दे सकते हो। आप ओनली एक ही Admit Card पर अपना एग्ज़ाम दे सकते हो, तो मल्टीपल पे आप नहीं जा सकते। फिफ्थ पॉइंट बोलता है कि the admit card is provisional subject to satisfying the eligibility condition as given then. जो आपका Admit Card है एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट ही है जिससे आपकी एंट्री की जाएगी। जो सिक्स नंबर पॉइंट बोलता है the admit card is not transferable to any other person, impersonation is a legally punishable offence. कोई भी अपने Admit Card को उसको देगा नहीं कि आप मेरी जगह पे एग्जाम दे के आ जाओ मेरे स्कूल में। बहुत कैंडिडेट के साथ ऐसा होता है, तो कुछ कैंडिडेट जाते हैं, तो ऐसा कभी नहीं होगा, हो नहीं सकता। यदि ऐसा करते हो तो आपको जेल भी हो सकती है।
सेवन्थ नंबर का जो आपका पॉइंट है बोलता है request of change of exam centre will not entertained. यदि आपको एग्जाम सेंटर चेंज कराना है वो कभी चेंज नहीं हो सकता आपका, तो आप कोशिश भी नहीं करें उसकी कि आपका, आपका एग्जाम सेंटर चेंज हो जाए। नेक्स्ट आपका बोलता है it is suggested that candidate may verify the location of the examination venue a day in advance so that they do not face any problem. इसमें ये बोला गया कि आप अपना एग्जाम सेंटर पहले ही देख लें, एक दिन पहले देख लो जाके, तो ताकि आपको प्रॉब्लम फेस ना हो, आपका एग्जाम तो लेट ना हो, इसलिए तो ये एडवाइस अच्छी है, आप जाके देख सकते हो अपना एग्जाम, एग्जाम सेंटर पहले ही। पॉइंट नंबर नाइन बोलता है candidate must reach, reach centre as indicated against the reporting entry time. तो जो पॉइंट नंबर नाइन ये बोलता है कैंडिडेट को हमें टाइम से रिपोर्ट करना है, जैसे बारह बजे बुलाया तो बारह बजे पहुंचना है आपको। और टेन नंबर बोलता है no candidate shall be permitted to the enter the centre after the gate closing time. आपका, अ, एक बजकर तीस मिनट पर गेट क्लोज हो जाएगा एग्जाम सेंटर का, उसके बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। नेक्स्ट इलेवन नंबर बोलता है no candidate would be allowed to enter the examination without the admit card. किसी भी कैंडिडेट को बिना Admit Card के आपको अंदर नहीं घुसने दिया जाएगा। साथ में आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होना चाहिए, पेरेंट्स के सिग्नेचर होने चाहिए। जो मैंने आपको फर्स्ट में Admit Card जो डिस्कस किया था, आपके पास Admit Card होना चाहिए, आपका सेल्फ डिक्लेरेशन वाला आपके पास वो कॉलम होना चाहिए, आपका वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, तभी आपको एंट्री दी जाएगी। ट्वेल्व नंबर बोलता है candidate permitted to carry only the following items with into the exam centre. Candidate को अपना पर्सनल जो कैंडिडेट कैरी कर सकते हैं, personal transparent water bottle. Candidate अपने लिए यदि पानी लेके जाना है पीने के लिए तो ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल होनी चाहिए आपकी। A simple transparent ball point, point pen, तो आपको बॉल पॉइंट पेन लेके जाना है, वो भी आपको होना चाहिए। A simple transparent ball point pen, आप कोई बॉल पेन ले सकते हो, चाहे वो ब्लैक हो चाहे वो ब्लू हो, आप दोनों लेके जा सकते हो, लेकिन वो आपका बॉल पेन होना चाहिए, ना कि जेल चाहिए। तो कोई पायलट पेन या जेल पेन लेके नहीं जाएगा एग्जाम सेंटर में, आपको ओनली बॉल पेन लेके जाना है, चाहे वो ब्लू हो या ब्लैक, लेकिन बॉल लेके जाना है। कैंडिडेट एक गलती करते हैं, इस पर ध्यान दें, पेन अपना आप बॉल पॉइंट पेन लेके जाएँ, ना कि जेल और पायलट पेन। ट्वेल्थ का पॉइंट नंबर ट्वेल्थ में सी पॉइंट बोल, पैरा बोलता है इसका, admit card download from the N T website, clear print out और A four size paper fully filled in. आपको ए फोर साइज़ पे ही आपको कैंडिडेट कुछ होते हैं जो छोटा साइज़ में उसको जूम करके लेके जाते हैं Admit Card को, नहीं, जो ए फोर साइज़ पर ए फोर पेपर होता है उस पर ही आपको क्लियरली, मैं तो रिकमेंड करूँगा आप कलरफुल अपना Admit Card लेके जाएँ। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ, जिन कैंडिडेट ने अपना आधार कार्ड लगाया तो अपना आधार कार्ड लेके जाएँ आईडी प्रूफ में। किसी ने अपना डिफेंस का कुछ डिपेंडेंट कार्ड लगाया है या एनीथिंग तो आप वो अपना लेके जाएँ। थर्टीन पॉइंट बोलता है before reaching the centre the candidate must enter the required details. देखो आपको एग्जाम सेंटर पहुंचने से पहले आपको self declaration in the eligible handwriting, photograph लगाना चाहिए आपका, लेफ्ट थंब इंप्रेशन होना चाहिए आपका, कैंडिडेट के पेरेंट्स के सिग्नेचर होने चाहिए। They should ensure the left their left thumb impression is clear not smudged. जो आपके थंब इंप्रेशन है वो क्लियर होना चाहिए, उसमें आपका कुछ भी मतलब आपको एक होता है ना एक कि थंब इंप्रेशन को नहीं, आप पहले आपने टाइम लगाया उस पर आपका थंब इंप्रेशन अच्छा नहीं आया, देन आप दोबारा क्या करते हो, दोबारा उसी पर लगा देते हैं। आपको स्मग्ड नहीं करना है, क्लियरली विजिबल हो आपको ऐसे करना है। Candidate has to affix his signature, candidate को अपने सिग्नेचर साइन करने हैं in the presence of the invigilator in the exam centre hall. Admit card on the date of examination. आपको एक सीट दी जाएगी, कैंडिडेट को अपने उस पर जो इन्विजिलेटर है साइन करने देगा, अगर प्रेजेंट हुए तो आपको सिग्नेचर करना है उस पर। फोर्टीन नंबर का बोलता है candidate are not allowed to carry personal belongings to the exam centre, examination centre as will be no safe keeping arrangements at the centre. Examination official will not responsible for safe keeping the personal belongings. आपको कुछ भी पर्सनल बिलोंगिंग्स नहीं लेके जाना है, पर्स वगैरह कुछ भी कॉम्स वगैरह ये आपको कैरी नहीं करना है। फिफ्टींथ नंबर बोलता है following items are prohibited at the exam premises. जो एग्जाम सेल है आपके एग्जाम सेंटर है वहाँ पे आपके लिए मोबाइल फ़ोन हुआ आपको लेके जाना है, कम्युनिकेशन डिवाइसेस ब्लूटूथ हुआ आपका, माइक्रोफोन हुआ, ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। टेक्सचुअल और stationery material such as paper, box, formulas, log tables, whitener, side rule, ये आपको लेके नहीं जाना है। पर्सनल आइटम्स जैसे wallet, purse, cap, goggles, jackets, food, drink, कुछ भी आइटम लेके नहीं जाना है आपको। नेक्स्ट सिक्सटी नंबर जो आपका पॉइंट बोलता है candidate will require to occupy the only the seats. जो कैंडिडेट को सीट अलॉट की गई है कैंडिडेट उसी पे जाके बैठे एग्जाम हॉल में। <clears throat> सेवनटीन में बोलता है आपका कि candidate are advise to listen the instructions of the invigilator at the exam centre before commencement of the test. जो आपके इन्विजिलेटर हैं आपको उनके जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको केयरफुली सुनना है, वो क्या बोल रहे हैं। मोस्टली स्टूडेंट गलती करते हैं, तो मैं यही बोलूँगा कि आप जो आपके टीचर हैं, जो इन्विजिलेटर आए हुए हैं एग्जाम हॉल में, उनकी बात आप अच्छे सुनें। The question booklet will be supplied ten minutes before the commencement of the examination. जो आपकी क्वेश्चन बुकलेट है वो आपकी दस मिनट पहले आएगी एग्जाम सेंटर पर, ठीक है ना, आपका जो एग्जाम शुरू होने से पहले।
While opening the transparent cover of the sealed test booklet OMR answer sheet, candidate are required to exercise caution not to damage the contents. किसी भी कैंडिडेट को आपकी जो बुकलेट है, आंसर बुकलेट है, OMR sheet है, आपको उस पर कुछ डैमेज, उसको डैमेज नहीं करना है, उस पर ना कि आपको इंक फैलाना है या आपको उसको टीयर फाड़ना भी नहीं है उस पेपर को, तो आपको डैमेज नहीं करना है। यदि आप ऐसा करेंगे तो आपकी बुकलेट कैंसिल हो जाएगी। ट्वेंटी नंबर पॉइंट बोलता है there will be four set of question booklet E F G H. आपके फोर क्वेश्चन बुकलेट रहेंगे, आपके चार सेट आएंगे जिनका नाम रहेगा E F G H. Twenty one बोलता है आपका candidates are required to care to check carefully the question booklet number is printed on the cover page and the question booklet contain the same same number of pages as mention on the cover page. आपको अपने क्वेश्चन पेपर को चेक करना है, क्या उसमें कोई सब कुछ सारे पेपर प्रिंट है कि नहीं है, कोई क्वेश्चन मिस आउट तो नहीं है, अनप्रिंटेड है तो आपको इमीडिएटली आपको जो इन्विजिलेटर है उनको बताना है। ट्वेंटी टू वाला पॉइंट बोलता है आपका section A of the paper is unique to each language and is not a translation of the English version. It has the answer by the candidate, the language opted by them in the following form indicated on the admit card. Has the candidate required to check and ensure the question paper advice, question paper received by them, language opted by them in application form is indicated on the admit card. ये बोलता है आपका पॉइंट, जो आपका पॉइंट नंबर बाईस से बोलता है कि जो कैंडिडेट ने लैंग्वेज ऑप्ट की है, आपका जो सेक्शन ए है वो उस लैंग्वेज में होगा। नेक्स्ट बात की जाए, in case of any discrepancy in the question booklet candidate should report the matter invigilator immediately. आपको कोई भी गलती लगती है, आपको कोई भी डिस्क्रिपेंसी पाई जाती है तो आपको जो आपके इन्विजिलेटर हैं उनको इमीडिएटली बताना है। ट्वेंटी फोर्थ बोलता है candidate are required to their marks, candidate are required to mark their answer on OMR sheet content within the question booklet. They are not allowed to open the seal of the question booklet until they. इसमें ये बोला जा रहा है कि कैंडिडेट को अपना ओ एम आर सीट पर मार्क करना है जो आपको <clears throat> ओ एम आर सीट दी गई है उस पर, और किसी भी कैंडिडेट को जो सील है उसकी it has they are not allowed to open the seal of the question booklet until they advise to do so by the invigilator. जब तक आपको बुला नहीं जाएगा तब तक आपको सील को ओपन नहीं करना है। O M R answer sheet is to be handled carefully without folding and disfiguring it. आपको ओ एम आर सीट को फोल्ड नहीं करना है, ना उसको डिसफिगरिंग करना है, उसको उसके शेप को चेंज नहीं करना है। कुछ लड़के होते हैं जो मोड़ के आ, रख लेते हैं, वो नहीं करना है आपको। ये बेसिक चीज़ें हैं, ध्यान देना है आपको।
नेक्स्ट 25 पॉइंट नंबर बोलता है candidate are required to fill their particulars on O M R sheet. Candidate को अपना रोल नंबर जो आपके इन्विजिलेटर बताएंगे आपको क्या करना, आपको नाम भरना है, अपना रोल नंबर भरना है, एप्लीकेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, वाट एवर। तो आपको आपके जो इन्विजिलेटर हैं आपको बताएंगे आपको कौन कौन सी चीज़ें, कौन कौन सी डिटेल्स आपको भरनी है अपनी ओ एम आर शीट में। 26 बोलता है candidate should darken the bubble and shade the, इसमें यही बोलता है कि आपको जो आपका राइट आंसर है, आपको राइट आंसर पे ही आपको क्या करना है, डार्क करना है उसको। और आपने एक से ज़्यादा दो कर दिए या आपने किसी ओ एम आर शीट में किसी क्रॉस साइन लगा दिया और गोला कर मतलब आपको शेडेड कर दिया पार्ट, तो वो आपका गलत माना जाएगा। आपको चारों ऑप्शन में से ओ एम आर में से आपको एक पे ही एक पे ही शेडेड पार्ट करना है, वही आपका राइट आंसर माना जाएगा। यदि आप एक से ज़्यादा पे आप टिक लगाते हो या क्रॉस करते हो या शेडेड करते हो तो आपका वो क्वेश्चन आपका कैंसिल कर दिया जाएगा। There would be no negative marking, तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है आपकी फॉर रॉन्ग रेस्पॉन्स। आपने कोई गलत आंसर दिया तो उसकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। कैंडिडेट और examination provisional final selection will be perform on the exam centre. देखो आपका ये जो कैंडिडेट का जो एग्जाम जो सिलेक्शन है वो आपका रिटन टेस्ट के बेस पे नहीं होगा, इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो ये सारी चीज़ें आपने जो अपने Admit Card एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम दी थी, आपकी जो डिटेल्स थी वो सारी मैच करती हैं। आप मेडिकल फिट पाए जाते हो, मेडिकल फिट के बाद आपका टेस्ट भी क्लियर है, देन आपके नंबर अच्छे हैं, मेरिट के बेस पर आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है आपका no candidate shall be permitted to leave the examination hall और room before the exam of the end of the examination. किसी भी कैंडिडेट को एग्जाम पेपर ख़त्म होने से पहले किसी को लीव नहीं करना है। आपका हॉल में या सेंटर में जहाँ पे बैठे हो आप, रूम हो आपका, हॉल हो, आपको परमिशन नहीं दी जाएगी। थर्टी पॉइंट बोलता है on completion of the examination candidate are required to wait for the instruction letter and advise not to get up from their respective seats until advised. Candidate will permitted to move out one at the time only. Candidate को एग्जाम कंप्लीट होने के बाद एडवाइस जब उनको बोला जाएगा कि आप खड़े हो जाओ, जब आपको निकलना है, तो आपको जब बोला जाएगा इन्विजिलेटर द्वारा, देन आपको तभी निकल रहा है। थर्टी वन पॉइंट बोलता है आपका on completion test candidate must hand over the O M R sheet. Candidate को आपको जो ओ एम आर सीट है आपको अपने जो टीचर रहेंगे, इन्विजिलेटर रहेंगे, उनको आपको हैंड ओवर करना है। थर्टी टू बोलता है no candidate should be adopt any unfair means in lux and unfair means examination process practice. किसी को कोई भी अनफेयर मीन्स बात की जाए तो किसी को भी अप्रोच नहीं करनी है। जो आपको सीधा अपना एग्जाम देना है, किसी से किसी स्टूडेंट से बातें नहीं करनी है आपको, और किसी भी टीचर से कोई अप्रोच नहीं करना है आपको एग्जाम सेंटर में, ना आपको उनसे पूछना है।
थर्टी थ्री बोलता है candidate are advise to check their updates. Candidate को कोई अपने अपडेट्स चेक करनी है तो आप रेगुलरली अपने एन टी की वेबसाइट है वो चेक करें। कैंडिडेट मे राइट एन टी ए, कोई आपको कोई क्वेरी है तो आप मेल कर सकते हो, आपको नंबर दिए हुए हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन थे जो मैंने डिस्कस किए हैं आपसे ऑल इंडिया सैनिक स्कूल के Admit Card के रिगार्डिंग। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी मेरे youtube चैनल को आगे सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thanks, we will meet soon.